हाई गाईज मेरा नाम है कलपेश कर्ग और अपने सुडियों में आप सफी का में वेलकम करता हूं दोस्तों आज की सुडियों में हम बात करने वाले हैं कि इगनू B8 2020 के लिए जो ए कंटेंट है वो कैसे डाउनलोड करते हैं तो दोस्तों यहां पर हम मॉबाइल से भी इस काम को करने वाले हैं अगर आप लैप्टोप या कंप्यूटर से करना चाहते हैं तो उसका वीडियो में दिस्क्रिप्शन में दे दूँगा थोड़ी दिर बाद चेक कर लेना आपको वो वीडियो मिल जाएगा प्ले स्टोर पर इस तरह का इंटर्वेस आपके सामने आयाएगा अब यहां पर आपको दिखाई दे रहा है मास्टर डिगरी बैचलर डिगरी डिप्लोमा सर्टिपकेट्स अ अर्श्टों यहां पर क्यूंकि बेचलर प्रोग्राम है तो हम यहां पर बैचलर पर क्लिक करेंगे और यहां से हमें bachelor of education यहाँ पर search करना है यहाँ पर मैंने अपना subject जो है वो हिंदी में लिया है मेरा जो medium हिंदी है तो सिक्सा में सनातक बीएड यहाँ पर मैं हिंदी के उपर click कर रहा हूँ कि हमें कौन-कौन से subject डाउनलोड करना है मतलब कौन-कौन सा content डाउनलोड करना है हमारे optional subject कौन-कौन से थे तो वो जो हमारा हमने जो counseling में जो हम पूरा document लेके गए थे वहाँ पर हमने दो subject chain करके एक form में बरे थे तो वो भी हमने वहाँ से chain कर लिया था मतलब वो एक video मैंने description में दे रखा है आप उसे देख लिजी आपको सब समझ में आ जाएगा कि इन में से आपको क्या-क्या पढ़ना है तो सबसे पहले चलिए मैंने एक कागज के उपर लिख रखा है तो उसको मैं देख लेता हूँ मेरा पहला subject कौन सा है आप देख सकते हैं बालियावस्था ओयम विकास उसके यह पहला है बालियावस्था और विकास वही है मतलब childhood and growing up दूसरा है contemporary India and education तो यहां पर लिखा है समकालिन बारत और शिक्षा और तीसरा है learner and teaching अधिगम और शिक्षन तो यह रहा अधिगम और शिक्षन चोथा है education across the curriculum तो यह रहा ग्यान और पाठी चर्रा और लास्ट वाला जो है वो है सास्त्रों विस्था की समझ अंडेस्टेंडिंग डिसिप्लीन and subject तो यहां पर हम लास्ट में देखते हैं सास्त्रों और विस्था की समझ ही हमारा यहां पर नीचे आ गया तो दूस्तों यह तो हमारे सारे compulsory subject हैं तो जैसे बा ब्लॉक हैं इसको हम डाउनलोड करते हैं यह दिखी है भी डाउनलोड हो रहा है यह दिखी है हमारा दूसरा ब्लॉक भी डाउनलोड हो चुका है तो यहां से हम इसको पढ़ सकते हैं और तीसरा वाला भी इस तरह से हम डाउनलोड कर सकते हैं इसी तरह से एक एक करके हम यह सारे डाउनलोड करके यहां से पढ़ सकते हैं जब हम counseling में गए थे तो एक form बढ़ा था उसके अंदर ये सारी detail हमको दी गई थी शायद offer letter के अंदर भी ये detail थी तो ये दिखे ये जो 5 subject हैं वो हमें डाउनलोड करना है और बाकी के जो 2 optional subject हैं जो मैंने चूज किया हैं तो दोस्तो मैंने एक तो हिंदी और दूसरा मैंने ले रखा है English तो यहां पर bachelor of education English में यहां पर होगा pedagogy of English यह रहां तो ये दोनों मेरे optional subject अगे आगए है मटेरियल computer या laptop पर download करना चाहते हैं तो वो कैसे करना है उसका वीडियो में description में दूँगा आशा करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया है तो लाइक कर दें और शेयर कर दें चैनल पर नहीं आये तो चैनल को subscribe कर दें आज तक के लिए इतना ही अगले वीडियो में फिर मिलेंगे तब तक के लिए जय हिन जय बारत जय बारत सना